Welcome to my YouTube study channel. Dear student, हम 11th class के अंदर काइनामेटिक के अंदर हमने graphs और एक्सेलरेशन का कंसेप्ट हमने स्टडी किया था। और जैसे मैंने आप लोगों को कहा था कि नेक्स्ट लेक्चर में आप लोगों के लिए न्यूमेरिकल्स मैं प्रैक्टिस करवाऊंगा, तो आज हम न्यूमेरिकल्स की ही प्रैक्टिस करेंगे ग्राफ और calculus मेथड बेस पे। तो किस टाइप के न्यूमेरिकल्स जो हैं हमारे कंपटीशन एग्जाम्स में आ सकते होते हैं। आज वाले जो न्यूमेरिकल है बहुत इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल है आप लोगों के लिए, और आप भी प्लीज़ जो है उन न्यूमेरिकल्स की प्रैक्टिस जरूर करना। अदरवाइज जो है फिजिक्स में विदाउट न्यूमेरिकल आप फिजिक्स पढ़ोगे, थ्योरी पढ़ोगे तो फिजिक्स का ना तो इंटरेस्ट आएगा और ना ही आप लोगों को कोई फ़ायदा होगा। तो आज हम क्वेश्चन करें उससे पहले आप लोगों से अगेन वही रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हो तो मेरे प्रीवियस वीडियोस जरूर देखें और सब्सक्राइब जरूर कर लें, अपने फ्रेंड्स को भी सब्सक्राइब करवाइए, क्योंकि यहाँ पे मैं आप लोगों के लिए नाइन्थ, टेंथ, प्लस वन और टू की जो फिजिक्स है टॉपिक टू टॉपिक करवा रहा हूँ चैप्टर वाइज, और उनका पीडीएफ नोट्स भी आप लोगों को प्रोवाइड करवा रहा हूँ। तो let's start without losing time. हमारा फर्स्ट न्यूमेरिकल जो है वो है the speed time graph of a particle moving along a fixed direction is shown in figure. Find the distance travelled by the particle between 0 second to 10 second. ये ग्राफ हमें गिवन है, ग्राफ है, पहले ग्राफ को देखना जरूरी है किस किस के बीच में, स्पीड और टाइम के बीच में है। स्पीड और टाइम ग्राफ है और हमें पूछ रहा है कि distance travelled by the particle between 0 second to 10 second, 0 से 10 सेकंड के बीच में हमें डिस्टेंस ट्रेवल्ड कैलकुलेट करना है। नेक्स्ट पूछा है average speed between this interval, इस इंटरवल के अंदर 0 से 10 सेकंड के अंदर एवरेज स्पीड कितनी है। नेक्स्ट पूछा है the time when the speed was minimum and the time when the speed was maximum. बहुत ही आसान क्वेश्चन है। अब इसके लिए आप लोगों को क्या चाहिए, जो मैंने आपको ट्रिक्स बताई थी कि कौन सा ग्राफ हमें क्या इंफॉर्मेशन देता है। अब आप लोगों को स्पीड टाइम ग्राफ गिवन है, इसका एरिया अंडर दी कर्व जो है हमें क्या देगा, स्पीड है तो हमें डिस्टेंस देगा, ठीक है। Area under the speed time graph gives distance. अगर यहाँ वेलोसिटी होता तो डिस्प्लेसमेंट कह सकते थे। तो चलो हम करके देखते हैं distance travelled between time 0 to 10 second. तो इसका सॉल्यूशन हम किस तरीके से करेंगे, देखिए। डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय पार्टिकल, तो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है। इसका एरिया अंडर द कर्व, तो आपको कैसा एरिया नजर आ रहा है, ट्रायंगल है तो ट्रायंगल का एरिया आप आराम से कैलकुलेट कर सकते हो, one by two base into height. अगर मैं इसको नाम दे दूं, ये, ये ओ है, ये ए है और ये हमारा बी है, तो मैं इसको इसी तरीके से इसको सी नाम दे देते हैं। तो हम इसको लिख सकते हैं ओ बी इंटू ए सी, ठीक है, बेस अपॉन परपेंडिकुलर। अब इसकी वैल्यू भी आप लोगों को पता है, देखिए वन बाई टू बेस कितना है, जीरो से टेन, तो यानी टेन, और हाइट ए सी ये कितना है, यहां से यहां तक का इन्होंने ट्वेल्व गिवन है, ट्वेल्व। सो इसको आप सिक्स पे सिक्स इंटू टेन कितना हो गया, सिक्सटी मीटर। डिस्टेंस जो है मीटर में हम कैलकुलेट करते हैं। तो हमने यहां से वो फाइंड आउट कर लिया जो इन्होंने पूछा था, distance travelled by the particle in zero to ten second, तो वो हो गया सिक्सटी मीटर। और नेक्स्ट क्वेश्चन अब इन्होंने क्या पूछा है, नेक्स्ट क्वेश्चन उन्होंने पूछा है एवरेज स्पीड। तो एवरेज स्पीड का आप लोगों को फॉर्मूला पता है, एवरेज स्पीड क्या होता है, टोटल डिस्टेंस डिवाइड बाय में total time taken, total time taken, ठीक है। अब वी एवरेज अगर आप निकालोगे तो टोटल डिस्टेंस कितना आया, टोटल डिस्टेंस हमने कैलकुलेट किया सिक्सटी, और टोटल टाइम कितना लग रहा है जीरो से टेन, सो डिवाइड बाय टेन, तो ये आ जाएगा हमारा सिक्स मीटर पर सेकेंड। ये एवरेज स्पीड हो गई। अब भाई इसमें जो नेक्स्ट के आगे के दो क्वेश्चन हैं वो मुझे करवाने की भी जरूरत नहीं है, आप लोगों को वैसे ही पता होना चाहिए। उसने पूछा है the time during which the speed was minimum. Minimum speed का मतलब स्पीड यहां देखो मिनिमम ये जीरो है, इस एक्सिस के ऊपर स्पीड जीरो है, तो यहाँ एक तो ग्राफ हमारा यहाँ से और एक यहाँ से, तो मतलब हमारा जो है आंसर क्या हो जाएगा, at t is equal to zero and t is equal to ten second speed was minimum. तो यहाँ स्पीड जो है मिनिमम है, ठीक है, ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। मैक्सिमम कब हो रही है, इस पॉइंट पे मैक्सिमम स्पीड देखो ट्वेल्व मीटर पर सेकंड, तो हम ये लिख सकते हैं at t is equal to five second the speed was maximum. Okay, चलो नेक्स्ट पे चलते हैं। डियर स्टूडेंट, जो मैं आप लोगों को यहाँ पीडीएफ करवा रहा हूँ, जो मैं लिख रहा हूँ, ये नोट्स आपको मिल जाएंगे पीडीएफ में, नीचे डिस्क्रिप्शन में इनका लिंक गिवन है, तो वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो। तो नेक्स्ट देखिए, a body starting from rest accelerate uniformly along straight line at the rate of ten metre per second square. ये टेन मीटर पर सेकंड स्क्वायर क्या गिवन है, acceleration for five second. It moves for two second with uniform With uniform velocity of 50 meter per second, then it retards uniformly and comes to rest in 3 seconds. Draw the velocity time graph of the body and find the total distance traveled by the body. देखो इसने जो है पहले ये स्टेटमेंट जो गिवन है, इस स्टेटमेंट के अंदर हमसे पूछ रहा है कि इसका ग्राफ कैसे बनाएंगे, और ग्राफ बनाने के बाद आपसे पूछ रहा है कि डिस्टेंस जो उसने ट्रेवल किया है ड्यूरिंग this session, वो डिस्टेंस भी हमें कैलकुलेट करना है। तो इस ग्राफ को ये वैसे मैंने बना रखा है, लेकिन इसको बनाना कैसे है वो मैं आप लोगों को बता देता हूं। सबसे पहले उसने जिक्र किया है, देखो पहले पांच सेकंड के अंदर उसने एक्सेलरेशन बताया है टेन मीटर पर सेकंड स्क्वायर, और ये velocity time graph बनाना है। तो velocity time graph बनाना है उन्होंने, देखो velocity time graph बोला है, तो velocity time graph का जो स्लोप होता है वो हमें क्या देता है, एक्सेलरेशन। और स्लोप कैसे निकालते हैं, परपेंडिकुलर ओवर बेस या फिर टेंजेंट ऑफ थीटा। तो परपेंडिकुलर ओवर बेस, ये फाइव सेकंड तक का मैंने ग्राफ बनाया, तो इसमें आप देखोगे ये फिफ्टी है और ये है फाइव, तो फिफ्टी डिवाइड बाई फाइव यानी ये स्लोप आ गया, परपेंडिकुलर ओवर बेस स्लोप बताता है। और इसका velocity time graph का स्लोप हमें क्या देता है, acceleration. फिफ्टी डिवाइड बाई फाइव कितना आ गया, टेन मीटर पर सेकंड स्क्वायर, जो उन्होंने कहा है। तो यानी इसका ग्राफ यहां से यहां तक स्ट्रेट लाइन हो गया, यहां तक इसको ओ से ए, बी और सी, ठीक है, ओ से ए तक जो है एक्सेलरेशन कितनी है, टेन मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है। अब ये ग्राफ यहां तक बन गया। उसके बाद नेक्स्ट क्या कह रहा है, it moves two second with uniform velocity. अब टू सेकंड यानी फाइव से सेवन सेकंड तक यूनिफॉर्म वेलोसिटी के साथ चलता है, मतलब वेलोसिटी चेंज नहीं हो रही है, यानी फिफ्टी है तो फिफ्टी ही बनी रही यहां तक टू सेकंड के लिए, ठीक है, with uniform velocity of fifty metre per second, fifty metre per second की स्पीड से ये यूनिफॉर्मली चल रहा है, यहां आ गए। अब नेक्स्ट क्या कह रहे हैं, then it retards uniformly and comes to rest in three second. Retardation का आपने मतलब समझ में आ गया होगा, नेगेटिव एक्सेलरेशन, यानी यहां जो अब आगे ग्राफ बनेगा उसका एक्सेलरेशन जो होगा वो नेगेटिव होगा, यानी स्लोप जो है नेगेटिव आएगा, ठीक है। तो अब नेक्स्ट थ्री सेकंड यानी सेवन के अंत बाद थ्री सेकंड तक यानी टेन सेकंड तक जो है रिटार्डेशन हो रही है, यूनिफॉर्मली रिटार्डेशन हो रही है, ठीक है। तो उसका हमें ग्राफ बनाना है। अब सेवन में टेन हमने ऐड किया, सेवन में थ्री ऐड किया तो टेन सेकंड मिल गया, तो यहां से डायरेक्ट मैं इसको जोड़ सकता हूं, ये रिटार्डेशन को रिप्रेजेंट करता है। अब ये ग्राफ तो बन गया, इस ग्राफ के बाद में हमें डिस्टेंस ट्रेवल निकालना है और ये है velocity time graph. और velocity time graph का एरिया अंडर the curve अपने को क्या देता है, ये देता है हमें डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट। तो अब इसमें हम डिस्टेंस ट्रेवल्ड कैलकुलेट कर सकते हैं। Distance travelled बाय बॉडी, तो वो होता है एरिया अंडर दी कर्व। तो हम इसको लिख सकते हैं is equals to area of O A B C, ठीक है। ये ओ ए बी सी का जो एरिया अंडर दी कर्व है ये हमें क्या देगा, डिस्टेंस ट्रेवल्ड। अब आप लोगों को पता है ये क्या है, एक ट्रेपीजियम है, और ट्रेपीजियम का एरिया मैंने आप लोगों को बताया था one by two into sum of parallel side यानी A B plus O C into perpendicular distance. तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस आप इसको डी पॉइंट कह दीजिए, इसको ही कह दीजिए, तो ए डी मैं लिख देता हूँ। चलो वैल्यू रखो अब इसमें one by two, A B कितना है यहाँ से यहाँ तक सेवन माइनस फाइव यानी टू, प्लस में ओ सी यहाँ से यहाँ तक कितना है ten, into A D, A D ये यहाँ से यहाँ तक फिफ्टी है, ठीक है। तो अब इस तरीके से इसको आपने सोल्व किया, ये आ जाएगा one by two ten plus two twelve into fifty, ये सिक्स पे कैंसिल हो गया। अब इस तरीके से सिक्स को फिफ्टी से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा अपना थ्री हंड्रेड मीटर। तो ये इसका आंसर आ गया। देखो बहुत ही आसान है। सबसे मेन चीज जो है, जो ट्रिक आप लोगों को बता रखी है वो ट्रिक को फॉलो कीजिए कि कौन सा ग्राफ क्या इंफॉर्मेशन दे रखा है, ठीक है, और उसके बेस पे आपको क्या इंफॉर्मेशन मिल सकती है। यानी जैसे अपने को जानना जरूरी है कि ग्राफ किस किस के बीच में है, ठीक है, उसका स्लोप हमें क्या देता है, उसका एरिया अंडर दी कर्व हमें क्या देगा, कितने टाइम तक है, वो सब चीज़ जो है दिमा-, दिमाग के अंदर रखिए, आराम से आप कर सकते हो। अगर इस चीज़ की इंफॉर्मेशन चाहिए तो जो मैंने प्री-, प्रीवियस वीडियो है उसको एक बार दोबारा से देखिए, उसमें मैंने आप लोगों को बता रखा है area under the curve, which graph gives which information, ठीक है, तो वो वहां पे डिटेल में दे रखा है, तो आप आराम से कर सकते हो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the velocity time graph for a vehicle is shown in figure, draw the acceleration time graph for it. देखिए ये ग्राफ गिवन है, ग्राफ किस किस के लिए गिवन है ये भी मैं आपको बता देता हूं कि ग्राफ हमारा वेलोसिटी और टाइम के बीच में है, वेलोसिटी और टाइम के बीच में है, और हमसे पूछ रहा है कि acceleration time graph इसका कैसे बनेगा। तो acceleration time graph बनाने के लिए अपने को सबसे पहले अलग-अलग पॉइंट तक एक्सेलरेशन का पता होना चाहिए। जैसे मैं ओ से ए तक, ए से बी तक, बी से फिर सी पॉइंट तक उसकी एक्सेलरेशन कैसी है, ठीक है, तब हम उसको जो है कर सकते हैं। तो इसको आप कैसे करोगे, देखिए बहुत ही आसान है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, अगर इस ग्राफ को स्टडी करते हैं, आप देख पा रहे हो कि जीरो से ये टू पॉइंट फाइव है, ये टू पॉइंट फाइव, टू पॉइंट फाइव तक जो है आप देख रहे हो कि ग्राफ कुछ ऐसे है। टू पॉइंट फाइव के बाद में ग्राफ बिल्कुल पैरेलल टू टाइम एक्सिस हो जा रहा है। Time parallel axis to time axis होने का मतलब है कि यहाँ जो वेलोसिटी है वो वेलोसिटी कांस्टेंट है।
और बी से सी तक अगेन वेलोसिटी डिक्रीज होकर के जीरो हो जा रही है। ठीक है, यहाँ वेलोसिटी इंक्रीज होती हुई नजर आ रही है। और अगर जब velocity time graph के अंदर अगर ऐसा कुछ ग्राफ मिलता हो, इसका मतलब क्या है आप वो समझिए। ठीक है, यानी यहाँ पे वेलोसिटी टाइम के साथ में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल के हिसाब से इंक्रीज हो रही है, यानी यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है। फिर यहाँ पे एक्सेलरेशन क्या हो गई, जीरो, क्योंकि वेलोसिटी चेंज नहीं हो रही है। उसके बाद में यहाँ आप देख रहे हो कि, अ, एक्सेलरेशन जो है नेगेटिव हो रही है। ठीक है, यानी यहाँ से यहाँ तक आगे जो है फाइनल वेलोसिटी इनिशियल वेलोसिटी से क्या है, कम है, जिसकी वजह से एक्सेलरेशन नेगेटिव आ रहा है। तो चलो इसको हम करके देखते हैं। सबसे पहले in time 0 to 2.5 second, 0 से 2.5 सेकेंड तक एक्सेलरेशन जो होगी of the vehicle A is equals to, अब आपको क्या करना है, ए इज इक्वल्स टू वो कैसे पता चलेगा, slope of O A graph, O A graph का स्लोप, स्लोप जो है हमें अगर पता चल जाए तो उससे पता चल जाएगा। स्लोप कैसे निकालें, परपेंडिकुलर और बेस से निकाल लीजिए, एंगल तो यहाँ नहीं पता है, नहीं तो टेंजेंट ऑफ थीटा लगा करके हम निकाल लेते। तो इसको कैसे निकालें, ठीक है, तो हमारे पास में ये जो है वैल्यू कितनी है, 20 फाइनल, 20 माइनस 20, यहाँ पे 20, 20 माइनस 0 डिवाइड बाई, अब यहाँ कितना टाइम है, 2.5, 2.5 माइनस 0, 2.5 माइनस 0, so that is equal to 20 divide by 2.5, ये हमारी एक्सेलरेशन आ जाएगी। ठीक है, और ये एक्सेलरेशन आ रही है, आप पॉइंट हटाओगे तो पच्चीस अट्ठा दो सौ, यानी 8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ये एक्सेलरेशन आ गई। अब उसके बाद में इन टाइम 2.5 टू 5 सेकंड, आप देख पा रहे हो 2.5 से 5 सेकंड तक वेलोसिटी चेंज नहीं हो रही है, एक्सेलरेशन ऑफ द व्हीकल वो क्या हो जाएगी, as v is equals to constant, v change नहीं हो रही है, दैट इज इक्वल्स टू कितना है, 20 मीटर पर सेकंड, ये वेलोसिटी फिक्स है, तो उसकी एक्सेलरेशन क्या हो जाएगी, a is equals to 0। ठीक है, तो ए से बी तक का जो ग्राफ है वहां पे एक्सेलरेशन क्या हो गई, 0। नाउ इन टाइम, अब कहां से कहां तक, 5 से 7 सेकंड, ये कितनी हो जाएगी। अब इसको निकालने के लिए अगेन आपके पास में क्या है, इनिशियल वेलोसिटी ये है और फाइनल वेलोसिटी ये है, ठीक है। टाइम कितना लग रहा है, five, seven minus five, two second. तो आप यहाँ पे वैल्यू पुट कर दीजिए, ए इज इक्वल्स टू, यानी स्लोप किसका हो जाएगा, slope of BC graph, BC graph. तो ए इज इक्वल्स टू, अब फाइनल वेलोसिटी कितनी है यहाँ पे, ये फाइनल है क्योंकि यहाँ से चल के यहाँ गए, तो फाइनल वेलोसिटी होगी जीरो माइनस इनिशियल वेलोसिटी, जगह पे वेलोसिटी कितनी थी ट्वेंटी, डिवाइड बाय टाइम कितना लगा seven minus five, so that is equals to minus twenty divide by two, that is equals to minus ten metre per second square, ठीक है। माइनस का मतलब रिटार्डेशन हो रही है। अब आती है बारी ग्राफ बनाने की, acceleration time graph बनाने की। तो acceleration time graph कैसे बनाएं, इसके लिए मैंने क्या किया, एक ग्राफ जो है बना लिया। ये है हमारा टाइम जिसमें हम सेकंड में इसको लेके चलेंगे, और इधर जो है हमारी एक्सेलरेशन एक्सिस होगी, इस पे हमने एक्सेलरेशन ले लिया, और किसमें लेते हैं, मीटर पर सेकंड स्क्वायर में। ये ओरिजिन हो गया, ठीक है। नेगेटिव भी है एक्सेलरेशन हमारी, नेगेटिव भी लेके जाएँगे। तो अब क्या करें इसके लिए, अब हमारे पास में मेथड है इसका, वो ये है कि भाई इसको मैं फाइव ले लूँ, इसको टेन ले लूँ, क्योंकि मैक्सिमम हमारी देखो प्लस में जा रहे हैं तो eight metre per second square acceleration आई है। इधर हमने फाइव लिया, माइनस का हो जाएगा ये, और ये माइनस का टेन, ठीक है। अब ओरिजिन से आप टाइम एक्सिस भी बना लीजिए, यहाँ पे कितना सेवन टाइम सेकंड तक था हमारा, सेवन सेकंड के लिए हम बना लेते हैं। ये हो गया one two three four five six six seven, ये सेवन सेकंड के लिए बन गया। अब इसके लिए आपको अलग अलग नोटेशन तक, यानी two point five, two point five तक हमारी एक्सेलरेशन कितनी आ रही है, एट मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है। तो एट कहाँ पे होगा, यहाँ कहीं पे होगा, तो मैंने इसको एक्सेलरेशन जो है एट बना ली, यहाँ से यहाँ तक ये ग्राफ कांस्टेंट है क्योंकि एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म है। यूनिफॉर्म है मतलब टाइम एक्सिस के साथ उसकी एक्सेलरेशन चेंज नहीं हो रही, कब तक, टू पॉइंट फाइव सेकंड तक, ये टू पॉइंट फाइव सेकंड तक उसकी एक्सेलरेशन हो गई, ठीक है। अब उसके बाद में ये एक्सेलरेशन के बाद में नेक्स्ट एक्सेलरेशन कितनी होगी, जीरो, ये होगी हमारी जीरो पे आ गई अब एक्सेलरेशन, ये आ गई जीरो। जीरो कब तक है, टू पॉइंट फाइव सेकंड से लेके फाइव सेकंड तक जीरो थी, ये यहाँ ग्राफ इतना ऐसे आ जाएगा। अब उसके बाद में नेगेटिव एक्सेलरेशन चलेगी कितनी, माइनस टेन, कब तक, फाइव से सेवन सेकंड तक। तो ये यहाँ तक कुछ आ जाएगी ऐसे, इसको हमने ऐसे बना लिया। ये minus ten metre per second square और इधर था हमारा, अ, एट मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ठीक है, तो आई होप आपको ये ग्राफ बनाना समझ में आया होगा किस तरीके से मैंने बनाया है इसको। इस टाइप का क्वेश्चन अगर आ जाता है तो ऐसे अटेम्प्ट करना है। ठीक है डियर स्टूडेंट, बहुत सारे क्वेश्चन हैं इन पे, बहुत सारे, और हर एक क्वेश्चन पे लॉजिक जो है मैंने आपको बता रखा है, वो लॉजिक आप माइंड में रखिए, आराम से आप सोल्व कर सकते हो। ठीक है, चलो नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है dear student, the acceleration of a particle in metre per second square is given by a is equal to three t square plus two t plus two, where time t is in second. If the particle starts with a velocity of v is equals to 2 meter per second at t is equals to 0, then find the velocity at the end of 2 seconds. तो हम इस क्वेश्चन को कैसे करें? इस क्वेश्चन को करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, कंसेप्ट जो है यूज करना पड़ेगा कैलकुलस मेथड का। और वो क्या था, एसेलरेशन हमने पढ़ा था, क्या था, a is equals to dv by dt। हमसे पूछ रहा है वो velocity at the end of 2 second, और हमें ग्राफ में जो सॉरी जो वैल्यू दे रखी है, इक्वेशन दे रखी है, वो क्या है, एसेलरेशन की है। तो हम इसको पहले सोल्व करते हैं। ये यहाँ से dv is equals to a into D T बन जाएगा। इसकी वैल्यू रख लीजिए, a की वैल्यू कितनी है, three t square plus two t plus two और इंटू डी टी। इंटीग्रेट कर दीजिए इसको, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड। जब हम इसको दोनों तरफ इंटीग्रेट करेंगे तो ये आ जाएगा d v equal to three t square plus two t plus two d t और इंटीग्रेशन। अब देखो इसको इंटीग्रेट अगर मैं करूंगा तो डी वी का क्या बन जाएगा, वी। पहले ही पढ़ा रखा है ये, प्रीवियस वीडियो जरूर देख लीजिए अगर आपने नहीं पढ़ा है, और उसमें मैंने थोड़ा सा मेथड बताया था आपको। डीवी का इंटीग्रेशन v, dx का इंटीग्रेशन x, dy का y, इसी तरीके से मैंने dv का v लिखा है। अब ये देखिए 3 का इंटीग्रेशन से बाहर लिख सकते हैं और t की पावर 2 है तो 2 प्लस 1 3 डिवाइड बाय बी 3। ठीक है, इसी तरीके से इसका करोगे तो प्लस में है या माइनस में जो भी साइन है वो यूज होगा, 2 एज इट इज, और t की पावर 1 है तो 1 प्लस 1 2 डिवाइड बाय बी 2 प्लस इसके साथ में dt होगा तो 2 बाहर, dt का इंटीग्रेशन क्या हो गया t, यानी 2t लिख सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे मैंने कोई भी लिमिट नहीं लिख रखी, तो लिमिट नहीं लिख रखी तो यहाँ पे एक कोई कांस्टेंट आएगा, इंटीग्रेशन कांस्टेंट जिसको बोलते हैं c। अब चलो सोल्व करते हैं। तो यहाँ हमारी जो इक्वेशन आ गई v is equals to three t cube प्लस में टी स्क्वायर प्लस में टू टी और प्लस सी, ये आ गया। लेकिन at t is equal to zero velocity क्या बता रहा है, v is equal to two metre per second given है। At t is equal to zero velocity थी हमारी टू मीटर पर सेकेंड। तो हम इस पे ये वैल्यू अगर रखें two equal to t is equal to zero, zero का क्यूब प्लस में जीरो का स्क्वायर प्लस में two into zero plus c, so c is equal to आ गया हमारा टू। ये वैल्यू अगेन इसमें रख दीजिए तो वेलोसिटी क्या आ जाएगी, v is equal to, uh, t cube plus t square plus two t plus two. ये वेलोसिटी की इक्वेशन बन गई हमारी। और हमें निकालना क्या है, हमें टू सेकेंड के ऊपर वेलोसिटी निकालनी है। तो at t is equal to two second, at t is equal to two second v is equal to क्या बन जाएगा, v is equal to t की जगह पे टू पुट कर दीजिए, क्यूब प्लस टू का square plus two into two plus two, so ये हो जाएगा eight plus four plus four plus two. In this way this will comes out eighteen metre per second, eighteen metre per second. तो ये हमारा आंसर हो गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करके देखते हैं। डियर स्टूडेंट, अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है, the distance x of a particle moving in one dimension under the action of a constant force is related to time t by the equation t is equals to under root x plus 3, where x is in meter, t is in second. Find the displacement of the particle when its velocity is 0. देखो क्वेश्चन बहुत ही आसान है, जितनी बड़ी आपको स्टेटमेंट नजर आ रही है उतना बड़ा क्वेश्चन नहीं है ये। सबसे पहले अपने को गिवन क्या है, गिवन है t equal to under root x plus three, ये गिवन है। अब अपने को करना क्या है, इसका हमें जो पूछा गया है वो निकालने की कोशिश करनी है। सबसे पहले इसको थोड़ा सा ठीक कीजिए। ठीक कैसे करें, इसको करो कुछ ऐसे लिख लीजिए इसको, जैसे मैंने under root x equal to t minus three लिख सकते हैं इसको, और स्क्वायरिंग बोथ साइड कर दीजिए। दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे तो ये x का अंडर रूट का स्क्वायर करोगे तो x हो गया, t माइनस थ्री का होल स्क्वायर, या इसको लिख सकते हैं t square plus nine minus सिक्स टी, ठीक है, ये आ जाएगा। अब ये x है, ये x की वैल्यू हमारी t की फॉर्म में आ गई, तो हम इसको अब वेलोसिटी कैसे बनाएंगे, तो v can be written as dx by dt. So velocity can be written as differentiation of this value. और डिफरेंशिएशन आप लोगों को पता है कैसे करते होते हैं, पावर आगे आ जाती है और एक पावर कम हो जाती है। तो इसका डिफरेंशिएशन मैं कर रहा हूं विद रिस्पेक्ट टू टी, तो ये हो जाएगा टू टी और टू माइनस वन करोगे तो वन, ठीक है। कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो, नाइन एक कांस्टेंट है, इसके साथ में कोई टी नहीं है, तो कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन हमने पढ़ा था जीरो होता है। माइनस सिक्स, टी की पावर वन है, वन से मल्टीप्लाई करोगे सिक्स को सिक्स ही रहेगा, वन माइनस वन जीरो, टी की पावर जीरो हो जाएगी, तो टी की पावर जीरो का मतलब होता है वन ही, तो ये वैल्यू आ गई वेलोसिटी की, ठीक है। ये वेलोसिटी हमने कैलकुलेट कर ली। अब नेक्स्ट स्टेप क्या है, उसने कहा है find the displacement of the particle when its velocity is zero. लेकिन डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन तो ये है, और उसने कहा है कि जिस टाइम पे वेलोसिटी क्या हो जाए, जीरो हो जाए, उस टाइम पे हमारा डिस्प्लेसमेंट कितना कवर कर लिया होगा। तो इसके लिए हमें पता है at v equals to zero, यानी v equals to zero जब हम रखेंगे तो two t minus six is equals to zero हो जाएगा, और टू टी इक्वल टू सिक्स और टी is equals to two से डिवाइड करोगे सिक्स को तो कितना आ जाएगा, थ्री सेकेंड, तो यानी थ्री सेकेंड होगा टी की वैल्यू। अब ये टी की वैल्यू मैं इस इक्वेशन में रख देता हूं। डिस्प्लेसमेंट हमें फाइंड आउट करनी है, find the displacement of the particle when velocity becomes zero. तो वेलोसिटी जीरो था, उससे हमने टाइम निकाला, टाइम की वैल्यू हम इसमें रख सकते हैं। So displacement is equals to displacement at t is equals to three second, t is equals to three second पे डिस्प्लेसमेंट जो हो जाएगी वो कैसे कैलकुलेट करें, इसकी इक्वेशन आपके पास है टी स्क्वायर यानी थ्री का square plus nine minus six into t three, तो ये नाइन हो गया प्लस नाइन माइनस एटीन, ठीक है। तो ये कितना आ रहा है, eighteen minus eighteen equal to zero, तो डिस्प्लेसमेंट हमारा जीरो आ रहा है। यानी कहने का मतलब क्या हुआ कि जब पार्टिकल की वेलोसिटी जीरो हो जाएगी उसके इसमें डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। I hope आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The displacement x of a particle varies with time t as x is equals to 4t square minus 15t plus 25. Find the position, velocity and acceleration of the particle at t is equals to 0. When will be, when will the velocity of the particle becomes 0?
ठीक है, can we call the motion of the particle as one with uniform acceleration? Question में अगेन ट्रिक सिर्फ यही है, कैलकुलस मेथड, कुछ भी नहीं दे रखा, ज्यादा टफ नहीं है, थोड़ा सा और माइंड यूज करते हैं। हमें गिवन क्या है उस पे जाइए। सबसे पहले गिवन है हमारा x is equal to four t square minus fifteen t plus twenty five. सबसे पहले हम इसको क्या करें, वेलोसिटी बना लेते हैं और वेलोसिटी से एक्सेलरेशन कैलकुलेट कर लेते हैं। ठीक है, तो v is equal to d x by d t लिख सकते हैं। तो इसको डिफ्रेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू t, तो फोर है ही हमारे पास में, टू और आगे आ जाएगा और t की पावर टू माइनस वन करोगे तो t माइनस फिफ्टीन रह गया और कांस्टेंट का डिफ्रेंशिएशन जीरो होता है। तो वेलोसिटी की इक्वेशन बन गई एट टी माइनस फिफ्टीन, तो ये वेलोसिटी की इक्वेशन बन गई। इसी तरीके से एक्सेलरेशन की भी निकाल सकते हैं। Acceleration a is equal to d v by d t होता है, तो d v by d t हम इसका करेंगे तो कांस्टेंट का तो जीरो हो गया और ये टी है, टी की पावर वन है, वन से इसको मल्टीप्लाई किया और वन माइनस वन जीरो और टी की पावर जीरो का मतलब होता है one. So in this way ये आ जाएगा एट हमारा, तो एट मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ये हमारी एक्सेलरेशन आ गई। अब उसने क्या कहा है, find the position, velocity and acceleration of the particle at t is equal to zero. अब वेलोसिटी की इक्वेशन ये है, एक्सेलरेशन की इक्वेशन हमारी ये आई है, तो हम यहां लिख सकते हैं at t is equal to zero velocity equal to क्या आ जाएगी, eight into zero minus fifteen. So in this way ये माइनस फिफ्टीन मीटर पर सेकेंड आ जाएगी वेलोसिटी जो उसने पूछा है। और इसी तरीके से उसने एक्सेलरेशन भी पूछा है, पोजीशन भी पूछी है, और पोजीशन क्या होगी, पोजीशन आप यहां निकाल लीजिए at t is equal to t is equal to zero, position x is equal to कितना हो जाएगा, x की वैल्यू, x के अंदर हम सिर्फ t की वैल्यू पुट करेंगे, t is equal to zero put करेंगे, तो यहाँ हमारी इक्वेशन फोर टी स्क्वायर यानी फोर जीरो का square minus fifteen zero plus twenty five. So in this way x is equal to आ जाएगा ट्वेंटी फाइव मीटर। तो ये पोजीशन आ गई, वेलोसिटी ये आ गई, और एक्सेलरेशन क्या होगा, at t is equal to zero acceleration a is equal to कितना आया था, एट मीटर पर सेकंड स्क्वायर, इसमें टी है ही नहीं, कहां पे रखेंगे, तो ए फिक्स है। अब उसने नेक्स्ट क्या पूछा है, कह रहा है कि when will be the velocity of the particle becomes zero, velocity जो है कब जीरो हो जाएगी। अब आपकी वेलोसिटी की इक्वेशन ये है, इस इक्वेशन के अंदर उसने कहा है कि जब वेलोसिटी जीरो हो जाए तो वो टाइम क्या होगा, that is v equal to zero put कर दिया मैंने, और is equal to eight into t minus fifteen, और you can say that eight t is equal to fifteen और t is equal to fifteen divide by eight, so this will comes out to be one point eight seven five second हो जाएगा। इतने टाइम पे क्या होगा, वेलोसिटी जीरो हो जाएगी जो उसने पूछा है। When will be the velocity of the particle becomes zero. तो इस टाइम पे यानी वेलोसिटी की जो इक्वेशन है उसके अंदर आप सिंपली टी की वैल्यू पुट कर दीजिए, वेलोसिटी, सॉरी वेलोसिटी की वैल्यू पुट कर दीजिए और टी जो है अपने को पता चल जाएगा इतना। और नेक्स्ट में एक और चीज पूछा उसने, can we call the motion of the particle as one with uniform acceleration. Uniform acceleration होगी या नहीं होगी। देखिए एक्सेलरेशन की जो हमारी इक्वेशन आई है is equal to eight metre per second square, यहाँ पे टाइम पे डिपेंड ही नहीं कर रहा है, तो टाइम पे डिपेंड नहीं कर रहा है इसका मतलब इसकी एक्सेलरेशन जो है चेंज नहीं होगी, और एक्सेलरेशन अगर चेंज नहीं होगी तो वो क्या होगी, क्या होगी वो, मतलब हम उसको ये कह सकते हैं कि वो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन होगी। ठीक है, yes the motion of the particle is uniform acceleration and it doesn't, because it do not depend upon the time. ठीक है, तो इस तरीके से हम ऐसे क्वेश्चंस को सोल्व कर सकते हैं। आई होप आपको आज का मेरा लेक्चर अच्छे से समझ में आया होगा, सारे न्यूमेरिकल्स अच्छे से समझ में आए होंगे। और ये जो मैंने आपको न्यूमेरिकल करवाए हैं इनका पीडीएफ लिंक जो है मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो। प्रैक्टिस अपनी जारी रखिए, बहुत सारे और न्यूमेरिकल सोल्व कर करके देखिए। और एक रिक्वेस्ट बार बार, सब्सक्राइब जरूर करें, अपने फ्रेंड्स को सब्सक्राइब करवाइए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद आपका बहुत बहुत, और आपका दिन शुभ हो।